हेलो दोस्तों नमस्कार। अगर आप एक आईफोन परचेस करना चाहते हैं, उसके लिए पैसे आपने सेव कर रखे हैं पहले से ही, तो आज मैं आपको बताने वाला हूं कि आपको कौन सा आईफोन परचेस करना चाहिए और किस सेल में परचेस करना चाहिए, जिससे कि आपका बजट भी पूरा बना रहे और आप कम पैसों में आईफोन को अफोर्ड कर पाएँ। क्योंकि यहाँ पर मैंने जो अपना जो आईफोन लिया था वो फिफ्टी थाउजेंड में iPhone 13 परचेस किया था। इसके लिए आपको इंतजार करना पड़ेगा Flipkart की बिग बिलियन डेज सेल के लिए। तो Flipkart की बिग बिलियन डेज सेल जो है वो आपको सितंबर महीने में आती हुई देखने को मिल जाती है हर साल। ये सेल हर साल लगती है और इसमें आईफोन जो है वो काफ़ी ज़्यादा अफोर्डेबल प्राइस पर आपको देखने को मिल जाते हैं। उस समय Apple नया फ़ोन लॉन्च करती है और पुराने के जो प्राइस है वो अपने आप डाउन करती है, तो उसमें आपको टेन थाउजेंड का डिस्काउंट मिलता है। साथ में Flipkart की जो सेल होती है उसमें और भी लंबा आपको डिस्काउंट मिल जाता है। तो इस साल की प्राइसिंग जो है वो क्या होने वाली है, आपको कौन सा आईफोन लेना चाहिए उसके बारे में भी मैं आपको बता दूं। आईफोन 11 अगर आप परचेस करने की सोच रहे होंगे, आपको लग रहा होगा कि Flipkart big billion day sale में तो ये कितने का मिलेगा। फिलहाल में इसकी जो प्राइस है फोर्टी वन थाउजेंड रुपीज़ देखने को मिल रही है और ये सेल के दौरान आपको twenty four thousand nine hundred ninety nine rupees यानी कि ट्वेंटी फाइव के अराउंड में जाता हुआ देखने को मिल जाएगा। अगर आप आईफोन 11 परचेस करने की सोच रहे हैं, आपका बजट ट्वेंटी फाइव थाउजेंड के अराउंड ही है, तो आप इसको बाय कर सकते हैं। लेकिन मैं रिकमेंड नहीं करूंगा क्योंकि इसमें आपको तीन चीज़ें जो हैं वो नहीं मिलती हैं जो कि ज़रूरी हैं। पहला है ये डिवाइस फाइव जी नहीं है, फाइव जी होना चाहिए। दूसरा, यहाँ पर और जो आईफोन है उनके कंपैरिजन में इसकी डिस्प्ले इतनी ज़्यादा क्वालिटी वाली नहीं है, इसकी जो निट्स भी है वो भी डाउन है, तो इस कारण से मैं कहूँगा कि इसको बाय करना ठीक नहीं है। इसकी जो बेस स्टोरेज है वो सिक्सटी फोर जी बी की है। सिक्सटी फोर जी बी आपकी कब भर जाएगी आपको पता भी नहीं लगेगा। इस कारण से यह तीनों ही लाइंस को क्लियर नहीं करता है, तो मैं इसको रिकमेंड नहीं करता हूं। अब बारी आती है iPhone 12 लेने की। iPhone 12 एक अच्छा डिवाइस है, ये फिलहाल में फिफ्टी फोर थाउजेंड के अराउंड पर मिल रहा है। मैंने भी एक दोस्त को दिलाया था। इसकी जो सेल में प्राइस है वो आपको थर्टी फाइव थाउजेंड जाती हुई देखने को मिल जाएगी और इसका भी बेस वेरिएंट सिक्सटी फोर जी बी आता है। तो इसको अगर आप परचेस करना चाहें थोड़े से और पैसे आपको देने होंगे। उसके बाद आप यहाँ पर वन ट्वेंटी एट जी बी वाला भी परचेस कर पाएंगे। फोर्टी थाउजेंड के अंदर अगर आपका बजट है तो ये डिवाइस आपके लिए काफ़ी ज़्यादा बेस्ट बन जाता है। अगर आप iPhone 13 लेने की सोच रहे हैं, क्योंकि iPhone 15 लॉन्च होगा उस दौरान, तो iPhone 13 की प्राइस भी काफ़ी ज़्यादा अफोर्डेबल आपको देखने को मिल सकती है। जितना कि मैंने लिया था उससे भी यहाँ पर डाउन प्राइस में आपको ये मिल सकता है। फिलहाल में इसकी जो प्राइस है वो सिक्सटी टू थाउजेंड के अराउंड है और कार्ड वगैरह का डिस्काउंट लगा करके आप इन सभी डिवाइसेस पर डिस्काउंट भी पा सकते हैं। इसलिए जो मैं प्राइस बता रहा हूँ वो थोड़ी सी अप एंड डाउन हो सकती है हर सेल के दौरान के दौरान। साथ में इसकी जो सेल के दौरान जो प्राइस जाएगी वो 45,000 के अराउंड में आपको iPhone 13 मिल सकता है। अब बात कर लेता हूँ iPhone 14, क्योंकि iPhone 15 लॉन्च होगा तो iPhone 14 भी जाहिर सी बात है इसका भी प्राइस काफ़ी ज़्यादा डाउन जाना चाहिए। तो ये जैसा कि iPhone 13 का जो प्राइस गया था वो 48,000 पर गया था और इसका भी जो प्राइस है वो 48,000 के अराउंड में आपको देखने को मिल सकता है। तो ये भी यहाँ पर कमाल की बात हो जाती है। अगर आप iPhone 14 लेंगे तो आपको केवल एक साल का अपडेट जो है वो डाउन मिलेगा और बाकी के सभी अपडेट आपको एक्स्ट्रा मिल जाएंगे इन फ़ोन्स के कंपैरिजन में iPhone 13, 12, 11 के। इसी के साथ iPhone 12 mini, iPhone 13 mini की मैं बात करूं तो ये जो मोबाइल फ़ोन है वो अगर आपका बजट कम है और आप इन्हीं को आप अफोर्ड करना चाहते हैं तो ये आपको सेल के दौरान iPhone 12 mini है वो 30,000 का मिल सकता है और iPhone 13 mini है वो आपको 35 के अराउंड पर देखने को मिल सकता है। अगर आप iPhone 13 mini को आप बाई करना चाह रहे हैं तो उससे बेहतर आपके लिए यहाँ पर iPhone 12 बन जाता है, क्योंकि iPhone 12 का जो प्रोसेसर है बाकी का सब कुछ सेम मिल जाता है और iPhone 12 mini से बेस्ट मिल जाता है। तो इसलिए आप iPhone 12 को आप प्रेफर कर सकते हैं iPhone 13 mini के कंपैरिजन में, क्योंकि यहाँ पर बजट भी आपका लगभग उसी के समान है। अब मैं बात करूँ iPhone 12 या फिर 13, इन दोनों में से आप किसको प्रेफर करेंगे लेने के लिए। अगर यहाँ पर कंपेयर करूं तो इनके कंपैरिजन में अगर डिस्प्ले की बात की जाती है तो आती है नॉच की बात। यहाँ पर दोनों ही डिवाइस का नॉच का काफ़ी ज़्यादा डिफरेंस है। तीनों ही डिवाइस की स्क्रीन रेशियो सेम देखने को मिल जाता है। इमरजेंसी एसओएस इन दोनों में मिलता है, लेकिन क्रैश डिटेक्शन आपको iPhone 14 में मिल जाता है। बात कर रहा था मैं iPhone 12 और 13 के कंपेयर के बारे में, तो आपको इन दोनों पर कैमरा सेम देखने को मिल जाता है। अगर बैटरी की बात करें तो यहाँ पर दो घंटे ज़्यादा चलने वाली है iPhone 13 की। साथ में iPhone 12 A14 bionic chip के साथ में आता है और iPhone 13 A15 bionic chip के साथ में आता है। तो यहाँ पर परफॉर्मेंस में आपको थोड़ा सा डिफरेंस देखने को मिल जाता है। ऐसा नहीं है कि ये यहाँ पर जिस तरीके से सीपीयू और जीपीयू कोर देखने को मिल रहे हैं उससे फ़र्क नहीं पड़ता है, उससे काफ़ी ज़्यादा परफॉर्मेंस पड़ता है। जो Apple A14 A15 दर्शाता है वो इनका एक जनरेशन होता है। साथ में आपको बाकी की चीज़ें सभी पर सेम देखने को मिल जाती हैं, लेकिन इसका जो बेस वेरिएंट आप सिक्सटी फोर जी बी वाला परचेस कर पाएंगे और इसका one twenty eight G B सीधा बेस वेरिएंट ही परचेस कर पाएंगे जो प्राइस होगी उस पर। डिस्प्ले में आपको थोड़ा सा डिफरेंस देखने को मिल जाएगा।
ब्राइटनेस को लेकर के iPhone 12 की ब्राइटनेस 625 निट्स मैक्सिमम जाती हुई देखने को मिल जाती है और iPhone 13 की 800। लेकिन एचडीआर मोड में अगर आप वीडियो प्ले करते हैं, कुछ वीडियो एचडीआर पर प्ले होते हैं, उनकी आपको सेम निट्स देखने को मिल जाती है। साथ में दोनों ही डिवाइस पर बाकी की चीज़ें सेम मिलती हैं। जैसा कि मैंने आपको बताया, कैमरा में थोड़ा सा डिफरेंस देखने को मिल जाता है। iPhone 12 का कैमरा ऑप्टिकल इमेज स्टेबलाइजेशन के साथ में आता है। iPhone 13 का camera sensor shift optical image stabilization के साथ में आता है। फोटोग्राफिक स्टाइल एक नया फीचर है जो कि आपको iPhone 13 में देखने को मिल जाता है। अगर आप वीडियो रिकॉर्डिंग करते हैं तो iPhone 13 के अंदर आपको cinematic mode for recording video देखने को मिल जाता है, जो कि आपका पोर्ट्रेट शैलो बहुत ज़्यादा बेस्ट कर देता है। इसमें बिल्कुल ही जैसे कि कैमरा से शूट होती है उसी तरीके से आगे वाले बंदे पर, पीछे वाले बंदे पर आप कैमरा का फोकस कर सकते हैं अपने अनुसार। तो ये एक नई चीज़ इसमें देखने को मिल जाती है। बाकी की सभी चीज़ें वही देखने को मिलती हैं। अगर आप एक फोटोग्राफर या फिर आप वीडियोग्राफर हैं और आप iPhone 12 या 13 में से प्रेफर करना चाहते हैं तो आप iPhone 13 को आप प्रेफर करें, क्योंकि इसमें सिनेमेटिक मोड काफ़ी ज़्यादा बेस्ट काम आता है वीडियोग्राफी के काम में। साथ में अगर फ्रंट कैमरा की बात करें तो फ्रंट कैमरा में सब कुछ सेम देखने को मिल जाता है, केवल फोटोग्राफिक स्टाइल नए देखने को मिल जाते हैं। अगर आप फोटोग्राफिक स्टाइल की बात करें तो ये आपको कुछ नए स्टाइल्स इसमें ऐड हुए देखने को मिल जाते हैं। बाकी की अगर आप सेलुलर एंड वायरलेस में चीज़ें देखें तो बिल्कुल ही सब कुछ सेम देखने को मिल जाता है, इसके अंदर कोई भी डिफरेंस नहीं है और सब कुछ सेम मिलता है, कुछ भी कहीं पर फर्क देखने को नहीं मिलता है। तो ये जो डिफरेंस है केवल आपको iPhone 13 और 12 के अंदर बैटरी लाइफ को लेकर के, परफॉर्मेंस को लेकर के और साथ में कैमरा क्वालिटी को लेकर देखने को मिल जाता है। अगर आप iPhone 13 तक का बजट रखते हैं तो आप 13 परचेस करें, नहीं तो आप iPhone 12 के साथ भी जा सकते हैं। डिवाइस 5G है दोनों ही, दोनों ही डिवाइस बिल्कुल ही अच्छे हैं। फिलहाल में ये जो deals हैं वो Flipkart बिग बिलियन डेज में आपको काफ़ी ज़्यादा बेस्ट प्राइस पर ये जो फ़ोन है वो मिल सकते हैं। इसलिए अगर आप अभी इस सेल में लेने की सोच रहे हैं Flipkart की जो आने वाली है 4 तारीख से, उसमें आप ले तो लेंगे परंतु उतना ज़्यादा प्राइस डिस्काउंट नहीं मिलेगा जितना कि Flipkart big billion days sale में मिलता है। तो इसलिए आप अभी के लिए रुक सकते हैं फ़िलहाल में, अगर आप इंतज़ार कर सकते हैं तो, वरना आपके 4000 रुपीज़ से लेकर के 9000 रुपीज़ तक एक्स्ट्रा देने पड़ सकते हैं अभी की जो सेल में है। जो प्राइस अभी देखने को मिलेंगे उससे ज़्यादा अच्छे प्राइस आपको Flipkart big billion day sale में मिल सकते हैं। फिलहाल में आज की जानकारी कुछ इतनी ही थी और जानकारी के साथ अलग वीडियो में मैं आपको मिलूंगा। तो फिलहाल में चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलना और इन्फॉर्मेटिव जानकारी के लिए। Thank you. जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।